अज़ आपका जन्म दिवस है ऐसे मौके पर क्योंकर लाकों लोग आपके इसे वक्तों को और जो लोग ढूल रहे हैं आप देजिए आपके लोगों को उनके लिए तुम्हाइब मस्में ही फ्हलाने वाला हूं ना तो लोग सीख के गए हैं वृ अब्बारा आएंगे अफ्र दुबारा आईगे उसे करा करा के इसे और उमको अधन्य ने कालना शृष भाश ने आएगे न वीट दोर से विस प्राव दुटावल आ एं डेवलाई क्राफ में टूंसे इस वाल किया है और अजकीा पर दोर सब्सक्राओं में पर कि अगर आप क्या समझते हैं कि हम तो बेशक उनके शत्रुवत हमने वहवार कि आया आस तक लेकिन उन्हों ने कभी भी हमें शत्रुवत रवार नहीं किया हमारे साथ और भारत के लोगों ने अपना प्रेम दिया कुछ अदरी आज आप देख भी सकते हो पाकिस्तान में जो है क्या कहते हैं हिंदू लोग दुखी जो पाकिस्तान की तरफ चले गए ते जब कि हिंदुस्तान में जो इसका कर देखाए जाता है हिंदु है मुष्दि मुस्लिम पाटी नहीं होगा और वह भी भी आप मौझूद है अर्शवा करते यह तो भारत तो एसा देश है जो शमर्थ डेश जिसमें सभी धर्म सापेक्स है निर्पेकस नहीं है हें गाद को आपको सारे दर्म को आपको यह अगर हम देखे तो ये शुरुवाती महीना है, जनवरी का महीना है, इसी महीने में भारत के लिए बहुत सारी खुशियां कही न कहीं आने लगी है, क्योंकि साड़े 500 सालों के बाद अयोधिया में शिरी राम लला की प्राण प्रितिष्टा की बात करें, या गुड़गाओं में आज शनीद हमें महंत मनु भाया जी के जनम दिवस की बात करें, या फिर आने वाले कल की बात करें, जो गड़तंत्र दिवस है, क्या कहते हैं से, देखिए सभी सुरक्षित रहें, एक तो, सभी सुरक्षियां में भी रहें, और दूसरा बात ये है, कि आप वैमनश्य को त्याग दे, अगर भारत में रह रहे हैं तो, अगर नहीं त्याग पाएंगे, तो जो अभी नीतियां आने वाली हैं भारत में, और भारत की उन्नती में जो नीतियां सायक होंगी, उसमें आप मात खा जाएंगे, और पता चलेगा तब आपको जिस समय सुख लेना चाहिए, उस समय आप मालिया कह रहा है कोई वक्तितों कह रहा है आपके बीच में कि मैं राम राज ला दूंगा तो भई आपको भी हम राज करने के लिए देंगे हमने इतना राज जो है दूसरों को करने के लिए दिया है यहां किस ने राज नहीं किया है ैंगे पर जुखाइए और बारत इन पर रष्टे और जोब रहे कली एकषित कतिते देंगे पर हम कोशिष करेंगे यहां पे राम्राज है आउड सब्सक्राइब करें नीटियों का जो बारत दयू जो वे इंडू कर लोग हम पर उठाए और जो बहु基 हिस्थ को शोर को और गानपतय को सबको यह मानना चाहिए हमारा इस्थ सबके हिर्दे में निमास करता है तब वाइबो नहों पूर्ण उसके गी वरना तो भगवान अपूर नहीं रह जाएंगे क्यों क्योंकि हम भगवान को छोटा कर देते हैं यह ना मानके एक दूसरे से गलानी करके एक दूसरे से द्वेस करके एक दूसरे से बेद करके तो हमें अपने भगवान को बढ़ा करना है ब्रोड करना है हमारा भगवान तो स जब आदमी बोलना सीखता है तो उसको राम राम कहना भी सिखाया जाता है और हिंद्यंगम है मैं करीब करीब कुछ नहीं आदमी का जीवन होता है एक राम शब्द उचारने से ही लोगों की निगेटिविटी भागती है मैं ये करके दिखा सकता हूँ और चाहिए इसके लिए कोई भी आ जाए ठीक है कि ने तो राम लला तो सबके हिद्यंगम है पहले से ही यह भारतिय जनवानास है या राम की कथा पे भगवान शंकर ने सत्यम शिवन सुन्दरम लिखा जब तुर्शी दास जी ने रामायन का ग गरंट पूण किया और उसकी मंदिर में शाक्षात परिक्सा ली आप वहां के मंदिरों के पंडितों ने तब वहां पर भगवान का जो ग्रंथ हो वह सबसे उपर हो गया और उसके सत्यम शिवन सुन्दरम भगवान ने ही शाहिद यानि कि भगवान शंकर ही कह रहे हैं कि इससे सुन्दर कोई करंद नहीं तो राम कथा से भी सुन्दर कोई कथा नहीं और राम लाला से भी सुन्दर कोई लाला नहीं किसी का भी हो चाहे वो क्योंकि यशोता का भी काला था लेकिन राम तो जया शनी देव सबको राम की भक्ति मिले इसलिए हमने राम का भजन भी स जै राम! जै जै राम! जै राम! जै राम! तोरिय शक्तर भगवान की जै!